Good morning student. Now today's video lecture we discuss about the phases of mail transfer in SMTP. ठीक है, SMTP के कमांड्स हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में देखे थे, उसके रिस्पॉन्स देखे थे कि server to client, sorry client to server जब कोई भी हमें मैसेज सेंड करना है, ठीक है, so how to transfer the message. Okay, तो मैसेज जब ट्रांसफ़र किया जाता है, सो यहाँ पे क्या होता है कि सेंडर जो होता है कुछ कमांड सेंड करता है। अगर सर्वर क्लाइंट के सर्वर को, मेल सर्वर को रिसीवर के मेल सर्वर के साथ अगर कम्युनिकेशन करना है, तो यहाँ पे क्या होता है, सेंडर का जो मेल सर्वर होता है तो वो क्या करता है, कुछ कमांड सेंड करता है रिसीवर के मेल सर्वर को, ठीक है। सो इन रिस्पॉन्स में रिसीवर का जो मेल सर्वर होता है, यहाँ हम सिंपल बोलेंगे क्लाइंट टू सर्वर, सर्वर क्या करेगा, क्लाइंट को क्या करता है, रिस्पॉन्स सेंड करता है in the format of code. Okay, तो ये जो सारी कमांड्स होती है वो बैकएंड में वर्किंग करती है। सो नाउ हम देखने वाले हैं कि what are the phases of the mail transfer in SMTP. Okay, so the process of transmitting a mail message in SMTP occurs in the three phases: connection establishment, mail transfer and connection termination. जैसे हमने टीसीपी में देखा था, कनेक्शन एस्टैब्लिश होता है, डेटा ट्रांसफर होता है और टर्मिनेशन होता है। उसी तरह से एसएमटीपी में भी क्या होता है, कनेक्शन एस्टैब्लिश किया जाता है क्योंकि it uses the services of the TCP and SMTP is a connection oriented protocol. ठीक है, तो पहले कनेक्शन एस्टैब्लिश करेगा, देन मैसेज को ट्रांसफर करेगा एंड इन लास्ट में क्या करता है, कनेक्शन को वो टर्मिनेट करता है। Okay, so first one is the connection establishment. Okay, so after the connection, after a client has made a TCP connection to the well-known port number 25, the SMTP server start the connection phase. Okay, जब यहाँ पे सेंडर जो होता है, क्लाइंट जो बोल सकते हैं, वो जब कनेक्शन एस्टैब्लिश करता है, सो वो क्या करता है, well well known port number 25 से वो क्या करता है, रिक्वेस्ट सेंड करता है फॉर द कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट करने के लिए। ठीक है, जैसे उसकी रिक्वेस्ट सर्वर रिसीव करता है, so at that time it establish connection. So हमारा कनेक्शन यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, सो हम यहाँ पे क्लाइंट और सर्वर इस तरह से काउंट करेंगे, इस तरह से बोलेंगे एम टी ए क्लाइंट और M T A server. M T A client is nothing but the sender और M T A server is nothing but the receiver. Okay, so यहाँ पे जो होता है रिक्वेस्ट जो होती है वो आपका जो क्लाइंट होता है, ठीक है, सेंडर जो होता है वो, वो 25 पोर्ट नंबर से रिक्वेस्ट सेंड करता है सर्वर को, due to which connection can be establish. Okay, so the connection establishment phase in the SMTP involves the following three steps. इसमें थ्री स्टेप्स है। ओके, अब उसने रिक्वेस्ट सेंड किया, अभी कनेक्शन एस्टेब्लिश हो रहा है, तो उसके लिए क्या मुझे कनेक्शन एस्टेब्लिश करने के लिए मुझे क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। तो first one, the server send code 220 service ready. Okay, so जैसे ही क्लाइंट यहाँ पे पोर्ट नंबर 25 से रिक्वेस्ट भेजता है कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट करने के लिए, तो जो सर्वर होता है अगर उसको, अगर वो एस्टेब्लिश करना चाहता है तो वो क्या करेगा, कोड सेंड करेगा 220। जैसे मैंने बताया था कि जब भी यहाँ पे, अ, स-, अ, जो आपका सर्वर होता है, रिसीवर जब रिस्पॉन्स करता है तो रिस्पॉन्सेस हमेशा कोड के फॉर्मेट में होते हैं, 220, 250, 221, ये सारे जो कोड्स होते हैं इस फॉर्मेट में क्या होते हैं, रिस्पॉन्सेस होते हैं। 220 का मीनिंग क्या होता है कि service is ready, okay, server आपके साथ कम्युनिकेशन करना चाहता है, आपके साथ कनेक्शन एस्टेब्लिश करना चाहता है। Okay, so tell the client that is ready to receive mail, ठीक है, वो मेल रिसीव करने के लिए जो, जो भी आप मेल सेंड करने वाले हो वो रिसीव करने के लिए आपका जो सर्वर है जिसके साथ आप कनेक्शन एस्टेब्लिश करना चाहते हो वो रेडी हो, तो उसके लिए वो 220 ये कोड सेंड करता है। Okay, if the server is not ready it send code 421। अगर सर्वर रेडी नहीं है तो वो क्या कोड सेंड करेगा, 421, that is service not available. Okay, तो इस तरह से जो सर्वर होता है या जो रिसीवर एंड का जो मेल सर्वर होता है वो हमेशा कोड के फॉर्मेट में रिस्पॉन्सेज को, एक्नॉलेजमेंट को सेंड करता है। Okay, now the client send hello message to identify use itself using its domain name address. Okay, so अब क्या होता है, जैसे ही सर्वर का रिप्लाई आता है 220, it means it is ready to receive a mail, it, it is ready to communicate with the you. इस तरह से जब आपका सर्वर रिसीव, अ, रिप्लाई करता है, एक्नॉलेज सेंड करता है क्लाइंट को, सो इसमें क्या होता है, जो क्लाइंट होता है आपका वो हेलो मैसेज सेंड करता है या हेलो कमांड को सेंड करता है। हेलो कमांड के थ्रू क्या होता है, it is the first command due to which जो आपका जो क्लाइंट होता है अपने डोमेन नेम को, अपने एड्रेस को क्या करता है, वेरीफाई करता है या अपने एड्रेस को बताता है कि मैं, अम, आपको जो मेल है, मतलब हमारी मेल आईडी, ठीक है, अ, dot at the rate Gmail dot com, at the rate Yahoo dot com से आपको सेंड करने वाला हूँ। सो ये अपने डोमेन नेम को, डोमेन एड्रेस को यहाँ पे क्या करता है, आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। इसका हेलो कमांड का काम क्या होता है, so we can already discuss with you कि हेलो कमांड जो होता है वो यूज़ किया जाता है पर्टिकुलरली, अ, अ, क्या बोल सकते हैं, अपना डोमेन नेम वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। तो सेंडर अपने यहाँ पे डोमेन नेम क्या होता है उसको आइडेंटिफाई करवाता है। जैसे अगर वो जीमेल से सेंड करे तो जीमेल, अ, वो उसका डोमेन नेम हो गया, अगर वो याहू से सेंड करेगा तो याहू, तो अपने डोमेन नेम को यहाँ पे वो आइडेंटिफाई करता है, वो डोमेन नेम को एड्रेस यहाँ पे बताता है। Okay, so this step it necessary to inform the server of the domain name of the client. Remember that during the TCP connection establishment, the sender and receiver know each other through the IP addresses. Okay, so इसके थ्रू हमें क्या होता है कि सेंडर और रिसीवर जो होते हैं वो एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो मुझे मेल आने वाला है वो किस सर्वर से आने वाला है, वो जीमेल सर्वर से आने वाला है, ठीक है। उसी तरह से रिसीवर भी अपनी इन्फॉर्मेशन बताते हैं, उस, उसके थ्रू पता चल जाता है कि जो रिसीवर का जो मेल सर्वर है वो जीमेल है, याहू है या और कोई है, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है यहाँ पे कि क्लाइंट जो होता है वो हेलो मैसेज को सेंड करता है to identify itself using it domain name address. वो अपने एड्रेस क्या है उसके थ्रू वो अपने अपने आप को आइडेंटिफाई कराता है। It's nothing but the email ID. Okay, then next one होता है then server respond with a code 250। ठीक है, आप डायग्राम में देख सकते हो। फिर सर्वर के रिस्पॉन्स का 250, so it is a request command completed. ठीक है, आपकी जो रिक्वेस्ट की कमांड थी वो कंप्लीट हो गई है और some other code depending on the situation. ठीक है, तो यानी okay now I am also with okay, आपका जो डोमेन नेम है वो वेरीफाई हो गया है। ठीक है, आप मुझे अभी डेटा सेंड कर सकते हो। तो इस तरह से कनेक्शन एस्टैब्लिश होता है। ठीक है, तो कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट करने के लिए क्या होता है कि कनेक्शन एस्टैब्लिश करने के लिए पहले जो आपका क्लाइंट होता है वो well well known port number 25 से रिक्वेस्ट सेंड करता है फॉर द कनेक्शन के लिए। अगर सर्वर रेडी है तो वो क्या करेगा, 220 से कोड से रिस्पॉन्स सेंड करता है। इट मीन्स दैट कि I am ready, I am receive your mail. ठीक है, जब उसके पास 220 से रिस्पॉन्स आता है क्लाइंट के पास सर्वर से, तो वो क्या करता है, जो पहला अपना मैसेज होता है हेलो मैसेज सेंड करता है। हेलो मैसेज सेंड करने का पर्पज़ क्या होता है, तो वो अपने डोमेन नेम एड्रेस को क्या करता है, आइडेंटिफाई करता है। So is use to identify itself using its domain name address. अपने डोमेन नेम एड्रेस से वो वो क्या करता है, आइडेंटिफाई कराता है कि मेरा ये ये ईमेल आईडी है। ठीक है, और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर सपोज सर्वर को भी आ, कुछ इंफॉर्मेशन सेंड करनी है या कुछ बताना है, सो एट दैट टाइम क्या कर सकता है, वो पर्टिकुलर उसका मेल आईडी वेरीफाई होना बहुत ज़रूरी होता है किसका, क्लाइंट का। Okay, so this step is necessary to inform the server of the domain name of the client. इसके थ्रू क्या होता है कि सर्वर को पता चल जाता है कि क्लाइंट का डोमेन नेम क्या है। ठीक है, So during the TCP connection establishment, the server and receiver know each other through their pair of address. ठीक है, तो इस तरह से जो सर्वर रिसीवर होते हैं एक दूसरे के साथ इंट्रोड्यूस होते हैं। इसलिए यहाँ पे क्या होता है, हेलो कमांड सेंड किया जाता है, जिसके थ्रू हम क्लाइंट का जो भी डोमेन नेम होता है वो सर्वर के साथ क्या होता है, इंट्रोड्यूस हो जाता है। ओके, देन ये हो जाने के बाद सर्वर जो होता है रिस्पॉन्ड में 250 कोड सेंड करते हैं, यानी रिक्वेस्ट कंप्लीटेड। ओके, यानी अभी ओके ठीक है, कनेक्शन एस्टेब्लिश हो गया है, अभी आप मुझे एक्चुअल डेटा सेंड कर सकते हो, मैं रिसीव करने के लिए रेडी हूँ। इस तरह से आपका कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट फेज जो होता है वो।